Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज 18 सितंबर है, संडे का दिन है और ये आप देख सकते हैं कि harsha engineering ipo और इसके अंदर अच्छा खासा सब्सक्रिप्शन मिला और ये साल का मुझे ऐसा लग रहा है सबसे अच्छा इश्यू रहने वाला है, आईपीओ रहने वाला है, ब्लॉकबस्टर इसकी लिस्टिंग रहने वाली है। तो बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ। इसका जो फ्रेश इश्यू है ये आप यहाँ पर, मैं यहाँ पर सर्कल करके देख रहे, आप देख सकते हैं कि 455 करोड़ के आसपास है और जो ऑफर फॉर सेल है ये 300 करोड़ है। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इससे आपको कुछ अच्छा खासा जो है सीखने को मिलेगा जो लोग नहीं जानते। ये ऊपर का जो फ्रेश इशू का पैसा है वो जाएगा कंपनी के पास, बाकी ये ऑफर फॉर सेल है ये जो कि प्रमोटर के पास जाएगा, तो इससे आईपीओ को, इस कंपनी को कुछ फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो ये सबसे बड़ी अच्छी बात है कि इसके अंदर कंपनी के अंदर एक फ्रेश इश्यू है जो कि 455 करोड़ है, बहुत बढ़िया बात है। और बाकी सब डिटेल आप जानते हैं। टोटल आईपीओ जो है 750 करोड़ का था और इसके अंदर देखें तो इसके पोस्ट इश्यू शेयर्स जो है वो हो गए 9 करोड़ के आसपास, मतलब कि आईपीओ के बाद जो इसके टोटल जो शेयर है वो 9 करोड़ के आसपास हो गए। और बाकी की डिटेल भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। और चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका सबसे सम जो डिटेल है यहाँ पर एफ I I यानी कि क्यू आई बी का अच्छा खासा रिस्पॉन्स है, एक सौ अठहत्तर गुना सब्सक्राइब हुआ है एफ I S के अंदर। तो ये बात भी आप लोग ज़रूर जान लीजिए फ्रेंड्स के एफ I I जो होते हैं इसका इंटरेस्ट जिसमें जिस I P O में ज़्यादा होता है वही I P O जो है वो हिट होता है ज़्यादातर। भूल जाइए एन आई I को, भूल जाइए रिटेलर्स को, क्योंकि रिटेलर्स तो ज़्यादातर बेचने आते हैं। सिक्सटी परसेंट जो रिटेलर्स है वो सिर्फ आईपीओ पहले दिन बेच देते हैं या फिर छोटी सी होल्डिंग रखते हैं, और एन आई आई से वो भी यही काम करते हैं, बेचने के लिए ही आईपीओ को सब्सक्राइब करते हैं ज़्यादातर। लेकिन जो एफ I I से वो ज़्यादातर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हैं। तो जिस जिस आईपीओ के अंदर आप ये याद ज़रूर रखिए एफ I I का इंटरेस्ट ज़्यादा रहेगा। मैंने ऑब्जर्व किया है ये, उस उस आईपीओ के अंदर ब्लॉकबस्टर लिस्टिंग पक्की होती है ज़्यादातर। तो ये इसके फिगर्स है। और एक रिक्वेस्ट और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस के लिए। सब्सक्राइब ज़रूर करिए, आपके प्यार की, आपके जो है सपोर्ट की मुझे ज़रूरत है। आप देख सकते हैं सब्सक्राइबर कम है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले मेरे चैनल्स को ऐसे ही वीडियोस के लिए, क्योंकि अच्छी जानकारी आपको हमेशा मिलती रहेगी रेगुलर बेसिस के ऊपर। तो आज संडे के दिन सुबह सुबह अगर देखें तो harsha engineers ipo का जो मेन लाइन आईपीओ है उसका जो प्रीमियम, ये इसका प्रीमियम है दो सौ अड़तीस रुपये है। और सब्जेक्ट टू सौदा, मतलब कि अगर लगे तो वो सब्जेक्ट टू जो सौदा है वो है आठ हज़ार सात सौ रुपये का भाव चल रहा है और इसका आईपीओ प्राइस तीन सौ तीस रुपये है। और इसकी जो एक्सपेक्टेड लिस्टिंग जो है, जो ये इसको ऐड कर दो तो ये पाँच सौ अड़सठ रुपये के आसपास है और सेवेंटी टू परसेंट के आसपास का रिटर्न इसके अंदर पॉसिबल है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो ये जो फिगर है थोड़ा सा इसके अंदर चेंज है। मेरे आ, मतलब कि गुजरात स्टेट में अभी अभी मुझे हाल ही में लाइव अगर देखें तो मैंने देखा तो ये जो आंकड़ा है प्रीमियम का, ये 205 से 215 रुपये तक का है। 205 से 215 रुपये के आसपास अभी प्रीमियम चल रहा है, क्योंकि अगर आप देख सकते हैं कि मार्केट के अंदर अच्छा खासा करेक्शन आया था तो थोड़ा सा प्रीमियम घटा है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये प्रीमियम वापस से बढ़ेगा, क्योंकि मार्केट के अंदर फिर से एक तेज़ी थोड़ी सी आ सकती है सोमवार मंगलवार को, तब फिर से ये प्रीमियम इसको भी पार कर कर जाएगा। और मुझे ऐसा लग रहा है कि इसकी लिस्टिंग प्राइस जो है यहाँ पर ये एक्सपेक्टेड है, इससे ऊपर या इसके आसपास ही रह सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल बने रहिए वीडियो के साथ, टाइम थोड़ा सा दीजिए इस वीडियो को। तो ये इसके कुछ फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है पिछले साल के, ये दो, दो हज़ार बीस से दो हज़ार इक्कीस और दो हज़ार बाईस। अगर आप देखें तो इसका रेवेन्यू है इसके अंदर ये दो साल में फ्लैट रहा, और यहाँ पर देखें तो अच्छा खासा जंप हुआ है 2022 के अंदर। और ये इसका ईबिटा, ईबिटा मार्जिन और यहाँ पर ये इसका नेट प्रॉफिट जो कि इस, इसके अंदर अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई, साल दर साल अगर देखें तो अच्छी खासी बढ़ोतरी हो रही है। प्रॉफिट मार्जिन भी इसके अच्छे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इक्विटी शेयर कैपिटल जो कि यहाँ पर 50 करोड़ के आसपास था, ये 77 करोड़ के आसपास है। मतलब कि ये दस रुपये की फेस वैल्यू का शेयर है तो 7.7 करोड़ शेयर्स ये आईपीओ के पहले है। और जैसे कि हमने देखा था, अभी मैं आपको और दिखाऊंगा 445 करोड़ इसका फ्रेश इश्यू है, तो वो मिलाकर इसकी जो इक्विटी है वो 9.1 करोड़ के आसपास इसके अंदर हो, हो जाएगी, जैसे कि हमने पहले देखा। और इसका जो नेट डेप्ट है वो इस साल जो है साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास हुआ। तो यही मैं बात आपको समझाना चाह रहा हूँ कि साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के आसपास जो ये फ्रेश इश्यू ला रहे हैं वो डेफिनेटली ये इसका जो लोन है, ये डेप्ट है, ये पे करेंगे तो ये इसका जो इंटरेस्ट बर्डन है वो इसका कम होगा, तो इससे इसका प्रॉफिट इंक्रीज होगा। वो हम कैलकुलेशन अभी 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 आ, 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 कर लेंगे तो वो बिल्कुल आप वो भी ज़रूर देख लें। और इसका जो बुक वैल्यू है वो सिक्सटी एट रुपीज़ के आसपास है पोस्ट I P O E P S, मतलब कि अगर आप देखें तो आईपीओ के बाद इसकी जो ईपीएस रहेगी वो रहेगी दस रुपये के आसपास अभी करंट। और इसका जो पी रेशियो है वो तैंतीस के आसपास रहेगा। और return return on net worth जो कि सत्रह परसेंट के आसपास है। तो काफ़ी बढ़िया कंपनी लग रही है। यह यहाँ पर आप देखिए ये फ्रेश इश्यू है साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के आसपास का, और इसका जो प्रॉफिट है वो इस साल रहा रहा था यहाँ पर आप मुझे मेरे ख्याल से आप देख सकते हैं इक्यानवे करोड़ के आसपास। तो अगर आप साढ़े चार सौ करोड़ के पैंतालीस करोड़ के आसपास इसके अंदर ऐड कर देते टेन परसेंट के आसपास, क्योंकि ये फ्रेश इश्यू है तो ये पैसा कंपनी के पास जाएगा। तो आप मान के चलिए कि इस इससे कंपनी पैंतालीस करोड़ के आसपास का एक प्रॉफिट अर्न ज़्यादा कर रही है, और ये जो ग्रोथ करेगी वो तो अलग ही है। तो भी 135 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट ये आने वाले साल में आ, आ सकता है इसका। और इसका जो इसको डिवाइड कर दे हम इसको नाइन करोड़ के आसपास, जो कि इसका यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल शेयर से 9.1 करोड़ के आसपास है, तो इसी से ईपीएस निकलता है, तो ईपीएस निकलता है पंद्रह रुपये के आसपास का। ये इसका ईपीएस है। अब ध्यान से देखें, प्रॉफिट को आप डिवाइड करें टोटल शेयर से तो वो ईपीएस निकल के आ रहा है, तो पंद्रह रुपये के आसपास का ईपीएस इसका आ सकता है आने वाले साल के अंदर। और अब इसको हम लिस्टेड पीयर्स से कंपेयर करेंगे, तो जैसे कि इसका ईपीएस अगर देखें तो ये है पंद्रह रुपये के आसपास, और इसके जो लिस्टेड पीयर्स है एज़ पर डॉक्यूमेंट जो कि कंपनी ने जो है पोस्ट किए हैं सेबी को। तो Timken India, SKF India, Rolex ring और सुंदरम फास्टनेस। और वो करंट अभी मार्केट के कौन से पी पर रेट कर रहे हैं तो पैंसठ, पचपन, पैंतीस और इकतालीस के आसपास। तो अगर इसका ईपीएस पंद्रह के आसपास है और अब अगर हम इसको सिर्फ पंद्रह गुना अगर चालीस से भी इसको मल्टीप्लाई करें तो भी इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस है वो छः सौ रुपये के आसपास इसके जो फेयर प्राइस है वो आ सकता है। अगर मार्केट के अंदर थोड़ा करेक्शन रहा तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं पाँच सौ पचास से छः सौ रुपये के आसपास का, इसी के रेंज में इसकी लिस्टिंग हो सकती है। और जो प्रीमियम भी है वो भी यहीं इसी के आसपास चल रहा है। तो ये फेयर प्रीमियम है, मुझे ऐसा लग रहा है, ये मेरी राय है। और जैसे कि हमने सब कैलकुलेशन किया, अगर आपको समझ में ना आया तो वीडियो आप फिर से रिवाइंड करके भी देख सकते हैं। पंद्रह रुपये का ईपीएस, चालीस का इसका पी अगर दे दो तो भी छः सौ रुपये के आसपास का प्राइस इसके अंदर बनता है। तो ये डबल का कैंडिडेट भी हो सकता है। अगर मार्केट के अंदर एक उछाल आया या स्टेबिलिटी आई तो ये 550 से 600 के बीच इसकी लिस्टिंग हो सकती है। अगर मुझसे पूछे आप लिस्टिंग डे की स्ट्रेटजी क्या हो सकती है, तो अगर आप देखें तो जैसे कि मैंने बताया है कि ये 550 से 580 रुपये के आसपास इसी रेंज के अंदर ये इसकी लिस्टिंग हो सकती है। और जो अग्रेसिव ट्रेडर्स है वो इसके अंदर 520 रुपये का स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं। और जो थोड़ा सा और मतलब कि मार्केट की उठापटक को सहन कर सकते हैं वो 480 रुपये का स्टॉप लॉस ले सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा डीप स्टॉप लॉस लेना चाहें तो। और अगर आप निकलना चाहें तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि आप छः सौ रुपये के आसपास प्लस माइनस टेन रुपीज़ छः सौ मतलब कि छः सौ से छः सौ दस रुपये के आसपास इसके अंदर आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और अगर आप थोड़ा सा लंबा रुकना चाहते हैं तो इसके अंदर एक छः सौ चालीस से छः सौ साठ रुपये के बीच आप इसके अंदर एग्ज़िट कर सकते हैं या इतना लंबा आप रुक सकते हैं। और जो भी चाहे, अगर आप चाहे तो लिस्टिंग के तुरंत ही मतलब कि 550 से 600 के बीच भी आप निकल सकते हैं अगर आपने सिर्फ इसके अंदर लिस्टिंग गेन के लिए पैसा लगाया है तो। बाकी मर्ज़ी आपकी है, आप इसके अंदर लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म के लिए रखना चाहते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं आप अपनी रिसर्च करके ज़रूर रखें। और मैंने जो मेरी एनालिसिस है, ये वीडियो जो है बनाया है ये लर्निंग पर्पज़ के लिए बनाया है। बाकी आप जो भी करें अपनी रिसर्च करके करें, ये मेरा एक्सटेंडेड डिस्क्लेमर है। आप अपनी रिसर्च जरूर करें और उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। वीडियो कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप मुझे Twitter हैंडल के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। वहाँ पर मैं कंपनी जो है शेयर मार्केट के अंदर पोस्ट करता रहता हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और thank you for watching this video.